सीधा रुकत हैं मेरे सयोगी नहीं माफ किजिएगा अनुप्रिया जी हमारे साथ बने हो राजीब के पास मैं दुबारा जाओंगा अनुप्रिया जी राहूल गांदी की वापसी विज़ार सी बात है कॉंग्रेस के लिए तो जश्न का महौल है शेर आ गया आंधी आ गया तुफान आ गया जेडियू कैसे वेलकम कर रही है राहूल गांदी का रवी जी कल का जो दिन था यह बहुत ही सुख़द और लोगतंत्र का एक एतिहासिक दिन था कि जिस तरह से सड़न के तरह भाजपा ने एक साजिस रची और इंडिया के एक मजबूत सहयोगे दल कॉंग्रेस के नेता राहूल गांदी जी को जिस तरह से सड़न से बाहर करन का रास्ता उन्होंने अपनाया था उसको औरनेवल सुप्रीम कोट ने कल जजमेंट जो दिया और जो पैसला उन्होंने कहा ये एक बहुत ही सुखत दिन था कि अभी भी हमारे देश में लोगतंतर है और सरकार जितनी भी कोशिश करें लोगतंतर के खिलाफ या संबेदान के कारे करने की यह संभव नहीं है यह देश अभी भी और इसी के लड़ाई लड़ रही है इंडिया और इंडिया के सहयोगी जितने भी दल है इसी लड़ाई के लिए एक साथ में आई है तो यह कल का दिन बहुत ही एतिहासिक दिन था लेकां सिवंत्यागी जी जो जिस तरह क वक्तव दे रहे थे यहां पे कि भाई आप मोदी जी के खिलाफ बोलिएगा मोदी सरनेम के खिलाफ बोलिएगा तो क्या उमीद करते हैं कि भाई भाजपा का कोई नेता जाके न्याले के दरवादा नहीं खटकटाएगा लेकिन सिवंत्यागी जी शैद आपकी आत्मा होती थी वह जाकर के कोट या प्रवक्ता अपने चैनल पर किसी भी डिबेट के माध्यम से कहें कि यह गलत हो रहा है हम इनके खिलाफ जाएंगे इनको बस चिंता है कि देश के प्रधान मंतरी मोदी जी पर नहीं पूछा जाए जब कि पूरा देश पूछ रहा है कि आपने आपने जो कहा आपने जो बाते कहीं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ वो क्या हुआ बेटी तो आप ही से नहीं बच रही है बेटी आपके नेताओं के बेटी का जो सम्मान है आपके नेताओं के कारण ही धुल्मिल हो रहा है आपने जो जो भी बात देखी जी जी रवी मानने मुखमंतरी नितीश कुमार जी को कभी भी इसकी कोई खतरे की घंटी ना पहले थी ना अभी है मानने मुखमंतरी जी ने एक नजीर पेश किया है और एक अथक प्रयास किया है कि जो प्रयास हमने बिहार में किया उसी प्रयास के तहट आप यह सवाल क्ये भाज़पा के अंदर था और भाज़पा के अंदर यह पहले से था कि भाई एक जोट होंगे की नहीं होंगे हमने यह भी कर दियाई इसम पता नि नहीं, मैं आपके इस बातों का खंडन करती हूँ, क्योंकि बिहार में एक सरकारी कारेक्रम तै था, माने ने मुक्तमंत्री जी को वहां पहुंचना था, इसलिए वो बैंगलोरी के बैठर के बाद में उनकी फ्लाइट थी, वहां चले आए, लेकिन जो बात मैं कहना चाहरी थ इसकी संब्धान के बचाव के लिए एक जुट हुए, और यह चिंता विजेपी के लिए हो, मैं कहते हूँ कि चेहरे की बात आप मत किजिए, जो मैजिक नंबर है दोजाट चौबिस में, जिसकी बात हम करें हैं, जिसकी बात हम पहुँच जाएंगे, उसके बात हम जितने होगा, मैंडर होगा, उसके अधार पर होगा, और हम लोग जब मैजिक नंबर हम लोग प्राप्त करेंगे, उसके बाद हम टेक करेंगे, कौन होगा, जिक है, कि दौश आप,